हेलो, वाट्स अफ गाईज, मैं इस पनूत बादू थापा, एंड टोडे इन दिस फीडियो वे विल सी वाव टो एड डिले ओन एनिमेशन ऑन पेज स्क्रोल इन जे कोईरी इन हिंदी, तो चले गाईज सुर्यो करते हैं, लेकिन सब सब भे ले गाईज मैं आपको इतना बात करूँ, सबसे पहले notification आपको आजाए, और आपको खुछ से manually search ना करना पड़े, and guys मैं आपको इतना बाता आना चाहूँगा, कि मैंने ठिक कली के दिन मैं आपको बताया था कि हम किस तरीके से, जब भी page को करेंगे, scroll तो उसमें animation add कर सकते हैं, यह 100% work करता है, ठीक है, लेक कि अलग-अलग direction, अलग effect जरूर दिया, बट वो एक साथ trigger हो रहा है, यहाँ पर भी देखो, तीनो के तीनो एक साथ आए, तो देखा, guys हम क्या चाहते हैं, कि तीनो के तीनो एक साथ ना है, फिलाल single के लिए बहुत अच्छा है, अगर दो जन भी है, तो एक नीचे से बहु इसे add कर सकते हो, delay मतलब कि आप पहले एक दिखा, उसके थोड़े second बात दूसरा, then थोड़े second बात तीसरा है, ऐसे देखो, यह normal है, इसमें देखो, एक, दो, एन तीन, ठीक है, यह normal है, बट आप देखो, मैं क्या दिखाना चाहता है, आपको यह देखो, एक, दो, तीन, च देखने वाले हैं, यह बहुत ज़्यादा important है, क्योंकि आप mostly website पर गाइस, यह वाले effect देखोगे, ना कि कल के effect, अला कि कल के effect बहुत best है, अगर आपके पास सिब दो है, अगर आपके पास सिब left and right side के होंगे, तो देखो, कितना perfectly होता है, but guys, देखो, यह तीन में भी इतना अच्छा नहीं दिख रही है, दो में एकदम perfect है, एक में तो एकदम ही perfect है, लेकिन जब इस टाइप की gallery की बात आ जाती है, ठीक है, फिर से देखो, जब इस टाइप की gallery की बात आ जाती है, तो guys, वो फिर हमें बिल्कुल पसंद नहीं आता, तो हमें कैसा चाहिए guys, इस टा जब देख लीजिए, लिंक में टॉप पे जए देँगा, क्योंकि मैं इसी को ही continue कर रहा हूँ, all right guys, तो आज का ये video बहुत ही ज़्यादा important, एकदम useful होने वाला है, so guys, इसको आप end तक ज़रू देखे, and believe भी ये इतना simple है, इतना simple, आप मतलब अगर आपको मैंने ये trick बत बना सकते, but better ये ही रहेगा कि guys, अपने website को आप जितना simple और effective and useful बना सकते उतना अच्छा है, अब directly हम code पे चलते, ठीक है, तो देखे guys, यहाँ पे मैंने रखा हुआ, तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, all right, और ये मेरा index.php है, all right, तो देखो guys, हमें जो animation add करना है, वो किस प post पे run करो, और ये php में ने बना है, आप में इसे बहुत हो का doubt था कि php, mysql, ये contact form पे अगर मैं message करता हूँ, तो मेरे database पे message मुझे आता भी है, तो guys, इस ये video एकदाम important है, एक web developer के live के लिए, तो इसका link मैं top पे देदूँग, इस video के एक बार जरूर देखिए, ठीक है अभी फिलाल हमें images ची, तो all right guys, हमें images मिल चुका, एक, दो, तो मुझे क्या करना है guys, हर एक पे पहले class add करना है, ठीक है, तो इस तरके से मैं जाता हूँ, और class add कर देता हूँ, सबसे बल तो guys, मैं क्या करता हूँ, कि यहाँ पे लिख देता हूँ, gal-animation, ठीक है, और एक बना रहा हूँ, gal--part1, ठीक है, तो guys, मैंने दो classes add कर दी है, और एक और काम करता हूँ, बहर जाता हूँ, और एक space देता हूँ, एक सेगे न, हाँ, ठीक है, अब यह मैं क्या करता हूँ, ठीक, उपर जाता हूँ, अब यहाँ पे space देता हूँ, ठीक है, अब आप लोग को तो एकदम easy and पता चल रहा है कि यह पहला, यह मेरा दूसरा, यह मेरा तीसरा, ठीक है, I think एकदम perfect है, तो मैंने दो classes add किये, सबसे पहला है आपका यह gallery का animation, ताकि मुझे यह जो property, आपको याद है, मैं कल की video को continue कर रहा हूं, तो यहाँ पर guys, यह जो gallery animation, उसको मैं easily add कर सकता हूं, and then, यह मैंने add किया कौन सा guys, जहाँ पर मैंने बता है आपको gallery part 1, अब यह जितने भी part 1 है guys, इसको मैं जल्दी से change करके 2 कर देता हूं, इसको मैं 3 कर देता हूं and then 90, इस तरह किसे मैंने कर देता हूं guys, अब भी आप अगर सोच रहें, मैंने कैसे किया था एक साथ, तो वो control add करना है, पहले तो मैं आपको simple दिखाता हूं कि simple कैसे दिख रहा होता, so guys, मैं यहाँ पर जाता हूं एकदम नीचे, तो आपको मालूम है यह कल के दिन मैंने आपको बताया था कि आपको पहले select करना है, तो हम waypoints जो jquery plugin है उसका use कर रहे थे, उसके अंदर एक function हम मतलब define क direction मतलब क्या करता है, जब हम page को करेंगे, इसको लिया तो हम उपर करेंगे या तो नीचे करेंगे, तो direction भी पता है कि upward scroll हो रहा है या downward, ठीक है, लेकिन by default हम तो नीचे पर दिखा रहे है, तो वो by default है, so उसके अंदर मैंने क्या किया guys, कि chart container, मतलब जो हमारा class का नाम है, उ ये add class क्या guys, ये देखो, animate.css पे अगर आप जाओगे, view on github पे अगर आप click कर दोगे, तो ठीक, इसके यहाँ पर आपना खुद का official github का page है, जहाँ पर इन्होंने बता है कि ये जो ये दिखेगा, मैंने ये link को already copy करके रखा हुआ है, ठीक है, कल की वीडियो में मैंने दिखाया था, तो इतने सारे animation के नाम हमारे पास बढ़े हुए, और इसको use करने के लिए guys, हमें क्या करना पड़ता है, simply हमें classes देने पड़ते है, class के अंदर animated देना ही पड़ता है, उसके बाद ये आपका effect का नाम है, और आज हम ये ही देखेंगे कि ये delay क्या होता है, ठी इसको मैं इस तरिके से कर लेता हूँ, copy, ठीक है, all right, I think मैंने साइध आपको offset नहीं बता है, अभी हाला कि कल बाद, तो offset मतलब क्या, कि जब हम इसको करेंगे scroll, तो अभी जिस भी class को select करता हूँ ना guys, वो जब तक touch नहीं होदा ना, तब तक वो आता नहीं है effect, और वो हमे नहीं ची, हमें क्या चातो हो कि जैसी यह मेरा gallery है, मैं जब यहां तक पहुझा और इतना space हो, तब वो हमें दिखाई दे, तो offset मलब जो भी आप class का नाम है, deep का नाम दे रहे हो न, उससे 50% लिखा है मैंने, आप चातो इस तरिके से pixel भी लिख सकते थे, तो मैंने 50% लिखा मलब वहां से, और इसकी बीच में जब 50% का gap होगा, तब ही वो मुझे दिख जाना चाहिए, ना कि एकदम टॉप पे टच करते हुए दिख जाए, ठीक है, अगर आपको यह थोड़ा सा सुनने में, मलब थोड़ा सा मलब अभी थोड़ा confusion हो रहा है, तो don't worry, मैंने कल की दि लिएता हूँ guys, I think मैंने पहली copy कर लिया था, हाँ, ठीक है, अभी मुझे क्या करना है, कि यहाँ पर simply मुझे लिखना है dot, अभी देखो, dot में क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि हमारे जो है, सभी पर मैंने same class दे रखा है, gallery animation करके, हाला कि short form में मैंने लिखा है, so यहाँ प जूमीन वाला effect दे रहा हूँ, और साथी साथ उस पर offset अड़ कर दिया, ताकि टीक वो gallery टच नहीं, gallery से इतना का जब space हो हमारा जो main gallery है, उससे और यह जो उपर का scroll bar दिखाए दे, उसके बीच में अगर 50% का difference हो, तो हमें यह effect दिख जाना चीए, so guys, इतना आपने कर लिया आपको कल बाता है कि जब तक आप यह जो आपका gallery आपको दिखाई देता है, ठीके, इसको सबसे पहले हमें क्या करना है, guys, इसको हमें hide करना है, and then जब हम इस particular portion पर पहुंचेंगे, तब जाके इसको animate के साथ हमें show करवाना है, so हमें सबसे पहले इसको hide तो करवाना पड़ तो जितने भी मेरे ये gallery animation थे, मतलब सबी के सब images को मैंने opacity zero कर दिया, अब मैं इसको कब दिखाना चाता हूँ, मैं तब दिखाना चाता हूँ, जब मेरे ये जितने भी gallery animation है, जब इसके अंदर animated वाला class जब add हो जाए, तब जाके मुझे उसको show करवाना है, मतलब अगर directly प यहाँ पर वही किया है मैंने, ठीक है, सो ctrl s save कर देता हूँ, यहाँ पर भी ctrl s save कर देता हूँ, यहाँ पर जाता हूँ, इसको मैं एक बार hard reset कर देता हूँ, all right guys तो आप देख सकते हूँ कि page load हो चुका है, ठीक है, अब भी आप देखो, यह ek करके नहीं हुआ, यह दोनो पसंद नहीं आता है, I mean, अच्छा है, बट उतना भी अच्छा नहीं, जो हमें चाहिए, so guys हमें क्या चाहिए, हमें यह चाहिए, यह चाहिए कि पहले एक, फिर दूसरा, तीसरा, ऐसे करके धेरे देरे आये, लेकिन अच्छे से दिखाई दे, ठीक है, तो उसके लिए हमें यहां से मेरा अनिमेशन स्टार्ट हो जाए, तो यहां पर जाता हूँ, मैं इस तरिके से गैलरी पार टू लिखता हूँ, और हमारे पास CSS में अनिमेशन डिले करके एक प्रॉपर्टी है, इसको मैं सिंप्ली टाइम दे दूँग, इस तरिके 0.2 सेकंड, इस इस इटना मैं करता हूँ, यहां पर मैं जाके पार्ट 3 को भी कर देता हूँ, अब इस इतना करके दिखाता हूँ, इसको मैं 0.2 के बदले इसको मैं 2 सेकंड कर देता हूँ, इसको मैं 0.5 सेकंड कर देता हूँ, इसको मैं 0.5 सेकंड कर देता हूँ, इसको अगर मैं रिफ्रेस कर दूँ, तो देखो क्या होता गाई, sales report है, gallery देखो, एक, दो, और यह देखो, दो second बाद आएगा, this is it, हमें यही चाहिए, ठीक है, तो गाई, यहाँ पर मैं इसको हटा देता हूँ, मैंने already करके रखा हुआ है, ठीक है, इसको मैं uncomment कर देता हूँ, ताकि मुझे उतना type ना करना पड difference लिएवाई, बस ठीक है, और यह मेरा card part 2 है, जो मेरा card है basically उसका, यह इस तरी किसे आप animation का use कर सकते हो, तो आप देखो, आप कैसा दिखाए देखाए, इसको मैं कर दता हूँ, refresh, all right guys, तो इमतिहान के घड़ी आचुकी है, so, all right, यह एकदम perfect, यह देखो guys, देखा आपने यह भी कितने आच्छे से, दोनों साइट, यह वाला एकदम perfect आया, and then यह तो एक था perfect आ नहीं है, अब main जो हम चाहते, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, this is it guys, so, आज इस वीडियो के लिए इतना ही, and believe me, यह बहुत, मलब एकदम best है guys, I think यह आपको कहीं मिलेगा ऐसा वीडियो, ठीक ह So guys, please daily ऐसे awesome वीडियो देखते रहें, एक लिए मेरे चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब करना, बिल्कुल मत भूले, and again बता रहो guys, इस वीडियो का आप जरूर देख लीजे, animate on scroll, और यह जो website है, कैसे देखो localhost पर रन कर रहा है, अगर मैं कुछ भी message भी लिखता हो बेफिकर ओके नीचे comment कीजिए, मैं आपकी जरूरर help करूँगा, and then again guys, please subscribe my channel, and one like subscriber, जल से जल कर दीजिए guys, बहुत खुशी होगी, और right side में कुरेट कलर का bell icon एक घंटी दिखाए देगा, उसको भी hit कीजिए, click कीजिए, ता कि जो भी video upload करूँ, सबसे पहले notification आपको आज So till then guys, thank you so much, take care.